इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे छात्र व छात्राएं BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं और वो sociology यानी कि समाजशास्त्र की एमसीक्यू टाइप वाली परीक्षा देने जा रहे हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव वाली, तो उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आपका सब्जेक्ट sociology मेजर है तब भी आप लोगों के लिए वीडियो महत्वपूर्ण है, यदि माइनर है तब भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि मेजर और माइनर में ये होता है, जैसे कि मेजर, मेजर में कुछ यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव आ रही हैं, ठीक है, तो उनके लिए महत्वपूर्ण हो गया। प्लस कुछ यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं तो भैया, आ, मेजर होती हैं, उसमें सब्जेक्टिव आते हैं, लेकिन एक सब्जेक्ट उनका होता है जो माइनर होता है, ठीक है, तो माइनर होता है ऑब्जेक्टिव, ठीक है। तो ये मेजर और माइनर वाले छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिनकी sociology समाजशास्त्र की परीक्षा ऑब्जेक्टिव यानी कि एमसीक्यू बेस पे होने वाली, एक क्वेश्चन चार ऑप्शन वाली, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप चाहे भारत के जिस भी यूनिवर्सिटी के छात्र हों, सभी के लिए महत्वपूर्ण है, ओके। चलिए आते हैं पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन भैया कह रहा कि एक प्रमुख विद्वान जिनका नाम है मैकाइवर एवं पेज, ठीक है, इनके अनुसार किस प्रकार से संघर्ष का उल्लेख किया गया है या फिर उल्लेख किया है, ठीक है, किस प्रकार से संघर्ष का उल्लेख किया है इन्होंने, प्रत्यक्ष संघर्ष के रूप में किया, अप्रत्यक्ष संघर्ष के रूप में किया, फिर अनियमित संघर्ष के रूप में, फिर प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष दोनों संघर्ष के रूप में किया है। तो हमारे प्रमुख समाजशास्त्री और विद्वान जिनका नाम है मैकाइवर एवं पेज, ठीक है, इन्होंने जिस प्रकार के संघर्ष का उल्लेख किया है, फिर डिटेल में एक्सप्लेन किया है, ठीक है, वो उल्लेख का नाम है। उत्तर इसका होगा ऑप्शन नंबर घ, ठीक है, इन्होंने, अ, प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष संघर्ष दोनों का उल्लेख किया है, घ नंबर सही उत्तर होगा, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि समाज संघर्ष मिश्रित सहयोग है, जो समाज संघर्ष मिश्रित सहयोग है, ये विचार किसका है, कौन से विद्वान का है, ठीक है। तो ये जो विचार है वो हमारे प्रमुख विद्वान समाजशास्त्री मैकाइवर एवं पेज का ही है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला भैया प्रश्न है कि प्रक्रिया जिसके द्वारा एक विशिष्ट समूह के सांस्कृतिक तत्व दूसरे समूह में फैलते हैं वो क्या कहलाती है, तो उस प्रोसेस को हम लोग कहेंगे विसरण। क्या कहेंगे? विसरण। द नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया किसने कहा कि प्रतियोगिता किसी ऐसे वस्तु को प्राप्त करने के लिए होड़ है जिसकी मात्रा इतनी अधिक नहीं होती कि उसकी मांग को पर्याप्त रूप से पूरा किया जा सके, ठीक है। तो ये जो कहा गया है वो कहा गया रॉबर्ट पार्क के, ठीक है, रॉबर्ट पार्क के द्वारा, सदरलैंड के द्वारा, ग्रीन के द्वारा, ठीक है। तो ये तीनों लोगों ने कहा, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा कौन सा, उपरोक्त में से कोई नहीं है, उपरोक्त में से सभी। बताइए कमेंट सेक्शन में क्या होगा भैया, किसने कहा है। चलिए इसका उत्तर आप लोग बताइए कमेंट में, वेट कर रहे हैं हम आप लोगों के लिए, ठीक है। तो ये जो पंक्ति है, ठीक है, वो इनमें दिए गए किसी भी विद्वान ने नहीं कही है, ठीक है, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, यानी कि द नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया द, अ, पुस्तक द ग्रामर ऑफ साइंस के लेखक कौन है, ठीक है। तो द पुस्तक, अ, ठीक है, पुस्तक जो एक पुस्तक है, एक बुक है जिसका नाम है द ग्रामर ऑफ साइंस, ठीक है, और इसको लिखने वाले जो प्रमुख कवि हैं उनका नाम है, हो जाएगा सा नंबर, ठीक है, उनका नाम है पियर्सन। क्या नाम है? पियर्सन। सही उत्तर सा नंबर। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा नाम समन्वयात्मक संप्रदाय से संबंधित है? ठीक है, तो वो है जिन्सबर्ग। ठीक, जिन्सबर्ग क्या है? एक प्रमुख विद्वान और समाजशास्त्री हैं। ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन इसलिए हम थोड़ा वीडियो को फास्ट करेंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आप लोगों के लिए तैयार किए गए हैं, वही हम आपको बताएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है कि अगस्त कौंत ने समाजशास्त्र शब्द का आ, प्रथम प्रयोग कब किया था? अगस्त काम्टे, ठीक है, इनका पूरा क्या नाम है? अगस्त काम्टे। कभी कभी इनको काम्ट काम्ट के नाम से जाना जाता है, लेकिन इनका पूरा नाम है अगस्त काम्टे। ठीक है, तो इन्होंने समाजशास्त्र का जो सर्वप्रथम प्रयोग है वो किस सन में किया था? तो वो सन था 1938 का, याद सॉरी 1838 का। कौन सा सन था? 1838 का। बा नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि औद्योगिक क्रांति कब प्रारंभ हुई? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेंगे। क्वेश्चन हो सकता है कि औद्योगिक क्रांति कहाँ से प्रारंभ हुई, ठीक है, प्रारंभ हुई किस देश से? तो याद रखेंगे यूके से हुई थी। ठीक है, याद रखेंगे कहाँ से हुई थी? यूके से। ओके, और यूके का आप लोग जानते ही, ठीक है, कौन सा देश है अच्छे से भली बात। अगला प्रश्न है कि भैया निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमिलित नहीं है? ठीक है, यानी कि कौन सा सही फटीक नहीं बैठ रहा है। ठीक है, तो इसमें से जो सही फटीक नहीं बैठ रहा वो भैया है दुर्खीम सोसाइटी, बाकी किंग्स डेविस, ठीक है, human society, Cooley social organisation, ठीक है, बाकी सब सही है, लेकिन दुर्खीम सोसाइटी ये गलत मिलान है, इसलिए सही उत्तर इसका यही होगा। यहाँ पर नहीं की बात हो रही, इसलिए सही उत्तर सा हो जाएगा, क्योंकि ये नहीं है, बाकी सब है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसने समाजशास्त्र की विषय सामग्री को सामाजिक स्वरूप शास्त्र, सामाजिक नियंत्रण, सामाजिक व्याधिकी एवं सामाजिक प्रक्रियाओं में विभाजित किया है? ठीक है, तो उस विद्वान का नाम है, याद रखेंगे जिन्सबर्ग उनका नाम है। आ नंबर से उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पुस्तक the rules of the sociological method के लेखक कौन है? ठीक है, तो इस पुस्तक के जो लेखक हैं, याद रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही उत्तर इसका हो जाएगा दुर्खीम। दुर्खीम जो प्रमुख सोशियोलॉजी मतलब कि समाजशास्त्री और विद्वान है, ठीक है, और यही इसके लेखक हैं दुर्खीम जी। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि समाजशास्त्र को सामाजिक स्थितिकी और सामाजिक गतिकी के रूप में किसने विभाजित किया है, कौन से विद्वान ने किया है? ठीक है, तो उनका नाम है अगस्त काम्टे। ठीक है, याद रखेंगे, द नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पुस्तक द ग्रामर ऑफ साइंस, ये तो क्वेश्चन तो वही ऊपर वाला, ठीक है, तो आप लोग इसका उत्तर जानते हैं। ठीक है, हॉस्ट, ठीक है, वास्टर हेन से क्या आशय है? वास्टर हेन का मतलब होता है बौद्ध, याद रखेंगे, आ नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि भैया सोशियोलॉजिकल सोशियस एवं, ठीक है, sociology सॉरी sociology सोशियस एवं लोगस दो शब्दों से मिलकर बना है। ये शब्द दो अलग अलग भाषाओं के हैं, मतलब कि जो sociology शब्द है ये दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला होता है सोशियस, ठीक है, ओके, और दूसरा है आपका लोगस, ठीक है। इन दोनों से शब्दों से मिलकर बना है क्या? sociology शब्द, जिसको आप लोग समाजशास्त्र जानते हैं। और ये दोनों दोनों शब्द हैं ये अलग-अलग भाषा के हैं, तो वो कौन सी भाषा के हैं, इनमें से वही आपको बताना है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो, हो जाएगा भैया जो सोशियस शब्द है वो लैटिन भाषा का है, ठीक है, और जो लोगस शब्द है ये ग्रीक भाषा का है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला है कि मॉरिस जिन्सबर्ग के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा समाजशास्त्र का विषय वस्तु का भाग नहीं है, ठीक है, भाग नहीं है एक बात हो रही, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, याद रखें काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पुस्तक व्हाट इज sociology के लेखक कौन है? वाट, ठीक है, व्हाट इज sociology एक पुस्तक है जिसके रचनाकार और लेखक हैं, ठीक है, इल्केस, ठीक है, इलकेस इनक्लेस, ठीक है, इलकेस और इनक्लेस, सा नंबर सही उत्तर होगा, इलकेस और इनक्लेस, ध्यान रखेंगे। हार्ड नाम है लेकिन कंपलसरी क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार आ भी चुका है। और अगला प्रश्न है कि पुस्तक द सोशल ऑर्डर के लेखक कौन है? तो द सोशल ऑर्डर के लेखक हैं रॉबर्ट बीरस्टीड जी, आ नंबर से उत्तर होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया निम्न में से कौन समाजशास्त्र के स्वरूपात्मक संप्रदाय से संबंधित नहीं है, ठीक है, इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो जो संबंधित नहीं है वो है क्या, बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है, बेशक उत्तर बता सकते हैं आप लोग, ठीक है। सही उत्तर इसका हो जाएगा गिन, ठीक है, गिन्सबर्ग, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन समाजशास्त्र के समन्वयात्मक संप्रदाय से संबंधित नहीं है, ठीक है, तो जो नहीं संबंध है उनका संबंधित है उनका नाम है जेबी मेकी, ठीक है, जेबी मेकी। अगला है कि विशुद्ध समाजशास्त्र की अवधारणा दी गई, तो विशुद्ध समाजशास्त्र की जो अवधारणा दी गई वो टोनिस द्वारा दी गई, सही उत्तर इसका हो जाएगा ब नंबर। अगला प्रश्न है कि किसने समाजशास्त्र को सामाजिक घटनाओं जो अपरिवर्तनीय प्राकृतिक नियमों पर आधारित हैं, ठीक है, के विद्वान के रूप में परिभाषित किया गया है, वो कौन से विद्वान है जिनको इस रूप में परिभाषित किया गया है, जिन्होंने परिभाषा दी है, जिन्होंने परिभाषित किया है, उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, वार्ड ने दिया है। कौन, किसने दिया? वार्ड ने, सा नंबर सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है, तो इग्नोर कर दीजिए, इतना महत्वपूर्ण नहीं है, आप लोग इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, ठीक है, तो इनमें से जो सही कथन है, बहुत सारे ऑप्शन दिए गए लेकिन सब गलत है, लेकिन एक ऑप्शन इसमें सही है, वो है समाजशास्त्र का, समाजशास्त्र एक अमूर्त विज्ञान है। क्या है? समाजशास्त्र एक अमूर्त विज्ञान है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है, तो इसमें से कौन सा ऐसा जो सही मिलान नहीं है, ठीक है, तो वो है the number Davis social order, ये इसके रचनाकार नहीं है, लेखक नहीं है, इसलिए सही उत्तर यही होगा, क्योंकि नहीं है भाई तो सही उत्तर दा हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन की social what from lore to science लिखी गई है, ठीक है, किसके द्वारा लिखी गई है पुस्तक? तो ये लिखी गई है, ठीक है, ठीक है, बंसर एवं बेकर द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है, इसलिए बी नंबर सही उत्तर होगा, बा नंबर। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि निम्नलिखित में से समाजशास्त्रियों से किसको समाजशास्त्र का ठीक, निम्नलिखित समाजशास्त्रियों से किसको समाजशास्त्र का दूसरा जनक कहा जाता है, दूसरे जनक के रूप में किसको जाना जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे और कमेंट सेक्शन में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, ठीक है। सही उत्तर इसका हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। अब भैया उपयुक्त में से कोई नहीं क्यों हो जाएगा? अब भैया आप बता दीजिए कि दूसरा जनक किसको कहा जाता है अगर कोई नहीं तो। तो कार्ल मार्क्स एक प्रमुख, ठीक है, समाजशास्त्री हैं, ठीक है, तो ये भी, ठीक है, ये भी समाजशास्त्री के अगले जनक के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है, कार्ल मार्क्स जी, ठीक है, ये भी विद्वान है, कार्ल मार्क्स भी अगले समाजशास्त्र के जनक के रूप में जाने जाते हैं। बाकी इसमें से प्रथम तो अगस्त काम्टे जी हैं, ठीक है, और संस्थापक में दुर्खीम और मैक्स वेबर जी हैं, ठीक है, और साथ साथ में कार्ल मार्क्स भी जी हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि समाजशास्त्र मात्र तभी उत्पादक है जब उसका आधार दार्शनिक है, ये विचार किस विद्वान ने व्यक्त किया है, ठीक है, तो उनका नाम है वीरकांत ने किया है, तो इसका उत्तर सही हो जाएगा आ नंबर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया जेमिन सॉफ्ट एवं जेसल सॉफ्ट की अवधारणाएं किसकी हैं, ठीक है, तो उनका नाम है टोनिस, टोनिस जी की है, टोनिस प्रमुख विद्वान इनकी है, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी समाजशास्त्र की विषय वस्तु नहीं है, तो इनमें से जो समाजशास्त्र की विषय वस्तु नहीं वो खगोल शास्त्र है, बाकी सभी हैं, ठीक है, द नंबर से उत्तर होगा। अगला कि समाजशास्त्र अध्ययन करता है क्या, तो समाजशास्त्र जो अध्ययन करता है वो सामाजिक संबंधों को भी करता है, सामाजिक क्रियाओं को भी करता है, सामाजिक प्रक्रियाओं को भी करता है, इसलिए सही उत्तर दा हो जाए क्योंकि इन सभी का करता है भैया उपयुक्त में से सभी सही उत्तर होगा। ओके, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रिंसिपल ऑफ sociology लिखी गई है, तो प्रिंसिपल ऑफ sociology जो पुस्तक है ये लिखी गई है स्पेंसर के द्वारा, सही उत्तर इसका हो जाएगा आ नंबर। अगला कि अगस्त काम्टे ने समाजशास्त्र को दो भागों में विभाजित किया है, ठीक है, उन भागों के नाम बताना है, ठीक है। तो हमारे जो प्रमुख विद्वान हैं और फादर ऑफ sociology हैं, इन्होंने समाजशास्त्र को दो भागों में डिवाइड किया है, जिसमें से सामाजिक स्थितिकी एवं सामाजिक गतिकी, ठीक है, गतिकी, ये दो भागों में इन्होंने डिवाइड किया अगस्त काम्टे जी ने। अगला क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र के उद्भव में निम्नलिखित में से कौन सा कारक उत्तरदायी है, ठीक है, तो जो उत्तरदायी कारक है इन ऑप्शनों में से वो है भैया आ और बा दोनों, ठीक है। अब आ और बा दोनों इसलिए हैं क्योंकि इसमें भैया ध्यान से सुन लेंगे, आ और बा दोनों क्योंकि इसमें जो क्रांति हुई थी ये सब समाजशास्त्र के सिलेबस में पढ़ाया जाता है, ठीक है, और ये दो प्रमुख उत्तरदायी कारक हैं समाजशास्त्र के उद्भव में, ठीक है, फ्रांसीसी क्रांति और औद्योगिक क्रांति, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए तो महत्वपूर्ण है ही, आगे आप जिस भी चीज़ की एग्जाम की तैयारी करेंगे, किसी कंपटीशन, रेलवे, बैंकिंग, एस या फिर किसी भी चीज़ की आप तैयारी करेंगे तो उन सभी के लिए महत्वपूर्ण। कोई आप टीचिंग लाइन में जा रहे हैं, ठीक है, डीएलएड कर रहे हैं, ठीक है, बी कर रहे हैं, ठीक, कुछ भी कर रहे हैं आप लोग, ठीक है, तो उन सभी के लिए भी महत्वपूर्ण, आज आपकी परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण, वैसे ही आपके कॉमन क्वेश्चन आपको जानना भी चाहिए और आपके आने वाले मतलब एजुकेशन के लिए भी महत्वपूर्ण है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किसने कहा है कि विस्तृत अर्थ में वैज्ञानिक पद्धति तथ्यों का व्यवस्थित निरीक्षण, वर्गीकरण एवं विश्लेषण है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, वैज्ञानिक पद्धति होती है वो वर्गीकरण करती है, विश्लेषण करती है, निरीक्षण करती है, ठीक है, तथ्यों का। और ये जो बात है वो कौन से विद्वान ने कही है, ठीक है, तो उन विद्वान का नाम है, ठीक है, आ नंबर सही उत्तर हो जाएगा लुंडबर्ग ने कहा है, इस बात को ध्यान रखेंगे, आ नंबर सही उत्तर इसका हो जाएगा। अगला है कि किसने कहा कि वस्तुनिष्ठता निष्पक्षता से प्रमाण का परीक्षण करने की इच्छा और योग्यता है। तो ये जो पंक्ति कही गई है, बात कही गई है प्रमुख विद्वान ग्रीन के द्वारा कही गई। अगला प्रश्न है कि स्वभाव से व्यक्त एक राजनीतिक प्राणी है, ये कथन किसके द्वारा दिया गया है? तो ये जो कथन है ये अरस्तु के द्वारा दिया गया है, बा नंबर सही उत्तर होगा, ठीक है। अगला निम्नलिखित में से कौन समाज शास्त्री नहीं है इन ऑप्शनों में से? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा चार्ल्स डार्विन, ये एक समाजशास्त्री नहीं है, बाकी सभी ये समाजशास्त्री और विद्वान है, ठीक है, ये विद्वान है लेकिन समाजशास्त्री नहीं है, ठीक है, चार्ल्स डार्विन जी ये समाजशास्त्री नहीं। अगला प्रश्न है कि निगमन विधि हम, निगमन विधि में हम चलते हैं विशिष्ट से सामान्य की ओर या फिर विशिष्ट से विशिष्ट की ओर या फिर सामान्य से विशिष्ट की ओर, किस प्रकार चलते हैं? तो निगमन विधि में हम लोग सामान्य से विशिष्ट की ओर चलते हैं, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि समाजशास्त्र का एक पृथक विषय के रूप में अध्ययन अमेरिका में कब शुरू हुआ था? ध्यान रखेंगे, समाजशास्त्र का एक पृथक विषय के रूप में इसकी जो अध्ययन है, जानकारी है, वो किस सन में शुरू हुई थी वो आपको बताना, कई बार आ चुका है, कई बार आपके एग्जाम में, तो ध्यान रखेंगे इसका उत्तर, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा सन 1876 में। कब? 1876 में। अगला कि समाजशास्त्र में निरीक्षण, परीक्षण, ऐतिहासिक और तुलनात्मक अध्ययन विधियों को किसने स्थापित किया है? ठीक है, तो उनका नाम है अगस्त काम्टे। सही उत्तर हो जाएगा अगला नंबर। अगला कि समाजशास्त्र के अध्ययन की इकाई व्यक्ति नहीं बल्कि परिवार है, ये विचार किस विद्वान का है? तो ये जो विचार है वो, ठीक है, सैम्स मोलर जी का है, का नंबर सही उत्तर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, काफी हेल्पफुल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कि सन 1750 से 1850 ईस्वी तक की अवधि को समाजशास्त्र के विकास के फॉर्मेटिवाई, ठीक है, फॉर्मेटिवायर्स किसने कहा है? ठीक है, मतलब कि 1750 से लेकर 1850 समय की जो बीच की अवधि रही है, इसको, इसको समाजशास्त्र के विकास के, ठीक है, समाजशास्त्र के विकास के फॉर्मेटिवाइयर्स कौन से विद्वान ने कहा है ये बात? तो ये जो बात कही गई है, ध्यान रखेंगे, ये कही गई है बोटो मोर विद्वान के द्वारा, खा नंबर सही उत्तर होगा।
अगला कि समाजशास्त्र की विषय वस्तु मानवीय मस्तिष्कों की अंतक्रिया है, ये कथन किस विद्वान ने कहा है? तो ये जो कथन कहा गया वो कहा गया एल टी हाब हाउस के द्वारा, ठीक है, घ नंबर से उत्तर होगा। अगला निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में स्थापित करने का प्रयास किया है? ठीक है, तो इस एक विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र को स्थापित करने का जो प्रयास किया गया है वो अगस्त काम्टे के द्वारा किया गया। स नंबर से उत्तर होगा। समाजशास्त्र के विषय में संबंधित कितने संप्रदाय प्रचलित हैं? ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है, तो दो संप्रदाय प्रचलित हैं, बा नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है कि किसके अनुसार समाजशास्त्र नाम दो भाषाओं की एक अवैध संतान है? ठीक है, तो ये बात जो कही गई है वो कही गई है रॉबर्ट बीर स्टीड, ठीक है, स्टीड के द्वारा, बा नंबर सही उत्तर होगा। ठीक है, इन्हीं के द्वारा ये बात कही गई, ध्यान रखेंगे। अगला कि वैज्ञानिक प्रवृत्ति संबंधित है किससे? तो वैज्ञानिक जो प्रवृत्ति है वो संबंधित है नए आविष्कारों से भी, भविष्यवाणी की क्षमता से भी, तटस्थ अवलोकन से भी, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, ध्यान रखेंगे। अगला है कि विज्ञान का संबंध विषय वस्तु से न होकर अध्ययन पद्धति से है, यह विचार किसने कहा, ये विचार किसका है? तो ये विचार है स्टुअर्ट चेज ने ये मतलब बात कही है, या फिर उनका विचार है, अपना उन्होंने आइडिया रखा था। ठीक है, स्टुअर्ट चेज ने बात कही है, ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है जिसके बारे में आपको जानना बहुत ही जरूरी है कि समाजशास्त्र की सर्वप्रथम पुस्तक का नाम क्या है। तो समाजशास्त्र जो आपका सब्जेक्ट है जो पढ़ते हैं, इसकी सर्वप्रथम सबसे पहले जो पुस्तक थी उसका नाम है, ध्यान रखेंगे, प्रिंसिपल ऑफ sociology, यही सही उत्तर होगा, यही है पहली पुस्तक, ध्यान रखेंगे। अगला कि समाजशास्त्र की विषय वस्तु को, ठीक है, गिन्सबर्ग ने कितने भागों में डिवाइड किया है, कितने भागों में विभाजित किया है? तो चार भागों में डिवाइड किया है, ग नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि समाजशास्त्र की स्वरूपात्मक विचारधारा के अनुसार समाजशास्त्र एक प्राकृतिक विज्ञान है, फिर विशिष्ट विज्ञान है, या फिर समान विज्ञान है, क्या है? ठीक है, तो समाजशास्त्र की स्वरूपात्मक विचारधारा के अनुसार समाजशास्त्र एक विशिष्ट विज्ञान है, खा नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सामाजिक संबंध ही समाजशास्त्र की वास्तविक विषय सामग्री है, ये कथन किस समाजशास्त्री ने दिया है? ठीक है, तो ये कथन जे बी मैकी के द्वारा कहा गया है, गा नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि समाजशास्त्र के अध्ययन की कितनी विधियाँ प्रचलित हैं, ध्यान रखेंगे, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। समाजशास्त्र के अध्ययन की जो प्रचलित विधियाँ हैं उनकी जो संख्या है वो है दो, याद रखेंगे, का नंबर सही उत्तर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि समाजशास्त्र के अध्ययन की आगमन पद्धति किस दिशा में ले जाती है? ठीक है, तो जिस दिशा में ले जाती है उस दिशा का नाम है विशिष्ट से सामान्य की ओर ले जाती है, इसलिए का नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि उन्नीसवीं शताब्दी में समाजशास्त्र के अध्ययन की किस विधि का प्रयोग सर्वाधिक किया गया? ध्यान रखेंगे, तो जो सबसे ज़्यादा सर्वाधिक यूज़ हुआ है, उस विधि का नाम है ऐतिहासिक विधि। का नंबर सही उत्तर होगा। समाजशास्त्र को ठीक है, विज्ञानों की रानी संज्ञा किसने प्रदान की? मतलब कि समाजशास्त्र को विज्ञानों की रानी कहा गया है। और ये शब्द है किसने कहा है या किसने निकाला है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो सही उत्तर हो जाएगा, ये बात कही है अगस्त काम्टे जी ने, ग नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि समाजशास्त्र सामूहिक प्रतिनिधियों का विज्ञान है, यह कथन किस विद्वान का है? तो समाजशास्त्र जो है वो सामूहिक ठीक है, सामूहिक प्रतिनिधियों का विज्ञान है, ठीक है, समाजशास्त्र सामूहिक प्रतिनिधियों का विज्ञान है। ये बात जो कही गई है वो कही गई है इमाइल दुर्खीम के द्वारा, इसलिए खा नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि किसके विचार से समाजशास्त्र सामाजिक क्रियाओं का अध्ययन है, ठीक है, तो ये मैक्स वेबर द्वारा कहा गया है, ध्यान रखेंगे, पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन भी बहुत ही पॉपुलर कई बार आ चुका है कि आधुनिक समाजशास्त्र की नींव किस वर्ष रखी गई थी, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन। तो आधुनिक समाजशास्त्र की जो शुरुआत है, नींव है, वो सन अट्ठारह सौ अड़तीस में रखी गई थी, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन कि यह समाज यह समाज अथवा सामाजिक घटनाओं का विज्ञान है, समाजशास्त्र की यह परिभाषा किसने दी? एक परिभाषा दी गई है, ठीक है, उसका नाम है यह समाज अथवा सामाजिक घटनाओं का ही विज्ञान है समाजशास्त्र, ठीक है। और ये जो शब्द या फिर ये जो परिभाषा दी गई है एल एफ वार्ड के द्वारा दी गई है, ग नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि सामाजिक भौतिकी की अवधारणा से संबंधित समाजशास्त्री का क्या नाम है, ठीक है, तो उस समाजशास्त्री का नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, अगस्त काम्टे, खा नंबर सही उत्तर। अगला है कि समन्वयात्मक संप्रदाय के अनुसार समाजशास्त्र एक विज्ञान है, किस चीज़ का? विशुद्ध ठीक है, विज्ञान है या फिर अदा, ठीक है, अर्दास्म, ठीक है, अर्दासात्मक विज्ञान है या फिर सामान्य विज्ञान है, कौन सा विज्ञान है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ये भाई सामान्य विज्ञान है, इस बात को ध्यान रखेंगे, एक सामान्य विज्ञान है। अगला कि समाजशास्त्र के क्षेत्र की सर्वमान्य विचारधारा कौन सी है? तो समाजशास्त्र के क्षेत्र की सर्वमान्य जो विचारधारा है, ठीक है, वो है, ध्यान से सुनेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, वो है स्वरूपात्मक विचारधारा का नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि समाजशास्त्र की स्वरूप, ठीक है, स्वरूपात्मक विचारधारा के समर्थक निम्न में से कौन से विद्वान है, ठीक है, तो वो है जॉर्ज सीमेल, ठीक है, जॉर्ज सीमेल। अगला कि अमेरिकी समाजशास्त्रीय समिति ने किस वर्ष हुए एक सम्मेलन में सर्वसम्मति से समाजशास्त्र की विषय वस्तु निर्धारित की थी? तो उस, वो सन है उन्नीस सौ चौवन का, खा नंबर सही उत्तर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि दुर्खीम, इमराइल दुर्खीम के अनुसार समाजशास्त्र की विषय वस्तु क्या है, ठीक है, तो इनके अनुसार जो ठीक है, समाजशास्त्र की जो विषय वस्तु है वो है सामाजिक आकारिकी, सामाजिक शरीर शास्त्र और सामान्य समाजशास्त्र, इसलिए सही उत्तर घ नंबर होगा इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया समाजशास्त्र की समन्वयात्मक विचारधारा के समर्थक कौन से विद्वान हैं? ठीक है, तो वो है इमराइल दुर्खीम, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा का नंबर। अगला है कि समाजशास्त्र का पिता किसे कहा जाता है? ये आप सभी बे, ठीक है, मतलब कि आप लोग इसके बारे में तो अच्छे से जानते ही, ठीक है। सही उत्तर अगस्त काम्टे हो जाएगा, आप जानते भी हैं। अगला प्रश्न है कि भैया sociology शब्द किस दार्शनिक ने गढ़ा था? ठीक है, तो उनका नाम है अगस्त काम्टे ने, तो सिंपल सा उत्तर खा नंबर। अगला है कि सोसियस, जो कि sociology का आधा मतलब कि sociology वो दो शब्दों से मिलकर बना है, सोसियस प्लस लोगस, ठीक है। तो सोसियस जो शब्द है ये किस भाषा का है? तो आप लोग जानते भी होंगे, लैटिन भाषा का है। और अगला प्रश्न है कि समाजशास्त्र मानवीय अंतः संबंधों के स्वरूपों का विज्ञान है, ये कथन किस विद्वान ने दिया है? तो उनका नाम है जॉर्ज सीमेल ने दिया है, ठीक है, जॉर्ज सीमेल। अगला कि समाजशास्त्र क्या है? तो ध्यान रखेंगे समाजशास्त्र क्या है, कमेंट सेक्शन में बताइए। समाजशास्त्र एक समाज, ठीक है, समाजशास्त्र क्या है? तो समाजशास्त्र एक समाज है, ठीक है, इन ऑप्शनों में से, ओके, समाज का समाजशास्त्र क्या है? तो समाजशास्त्र समाज का है, ठीक है, ओके। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा स्तरीकरण का आधार है? तो सही उत्तर हो जाएगा सा नंबर वैवाहिक स्थित, ठीक है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा खुले स्तरीकरण का एक उदाहरण है? तो खुले स्तरीकरण का उदाहरण जो है ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इनमें से कोई नहीं है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे, इनमें से कोई नहीं है भैया खुले स्तरीकरण का एक उदाहरण। अगला क्वेश्चन की सामाजिक स्तरीकरण का, ठीक है, प्रकार्यात्मक सिद्धांत किसने दिया है? तो उन विद्वान का नाम है डेविस एवं मूर ने दिया है, बा नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन एक सामाजिक स्तरीकरण से विशेषीकृत है? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे सही उत्तर इसका हो जाएगा, सही उत्तर क्या हो जाएगा? सभी मानव समाज। तो सभी मानव समाज जो है वो सामाजिक स्तरीकरण से विशेष, मतलब उनके समाज का जो स्तरीकरण होता है उनके बारे में उनको जानकारी है, किसको? जो मानव होते हैं समाज के, उनको इसके बारे में जानकारी है, ठीक है। अगला कि वह जब समाज को उच्चता और निम्नता के क्रम में विभाजित नहीं करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? ठीक है, तो उस प्रोसेस को हम लोग कहेंगे विभेदीकरण। अगला है कि संपूर्ण पर्यावरण की अवधारणा किसने की है? तो संपूर्ण पर्यावरण की जो अवधारणा है जिसने दी है फिर जिसने की है, ठीक है, उनका नाम है मैकाइवर, ठीक है, याद रखेंगे मैकाइवर बहुत ही पॉपुलर समाजशास्त्री और विद्वान है। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक गतिशीलता किस प्रकार के समाज की मुख्य विशेषता है? ठीक है, तो वो ध्यान रखेंगे वो औद्योगिक, ठीक है, जो ध्यान रखेंगे सामाजिक गतिशीलता औद्योगिक समाज की मुख्य विशेषता है, बा नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि जब एक परंपरागत समाज औद्योगिक समाज के रूप में रूपांतर करता है तो वही समाज गतिशीलता करता है, स्थिर रहती है, मतलब सामाजिक जो गतिशीलता है वो क्या करती है, घटती रहती है फिर बढ़ती है या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं होती है, ठीक है। इसमें सामाजिक गतिशीलता क्या होती है? तो सामाजिक गतिशीलता इस प्रोसेस में बढ़ती है, ठीक है, याद रखेंगे। सही उत्तर इसका हो जाएगा सा नंबर। ओके, अगला प्रश्न है भैया कि शक्ति को स्तरीकरण के आधार के रूप में प्रयुक्त किया है किस विद्वान ने? तो उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इनका नाम है सी डब्ल्यू मिल्स ने, ठीक है, यानी कि सही उत्तर आ नंबर होगा। ओके, अगला प्रश्न है कि किसने कहा कि स्तरीकरण समाज का एक उच्च एवं निम्न सामाजिक इकाइयों में किया गया समतल विभाजन है? तो ये किसने कहा है? तो ये जो कहा गया है वो कहा गया है रेमंड मुरे के द्वारा। द नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि भैया किसने समाज को सरल मिश्रित, दोहरे मिश्रित एवं तेहरे मिश्रित में व्यक्त किया है? तो उन विद्वान का नाम है एच स्पेंसर। क्या नाम है? एच स्पेंसर। अगला है कि सामाजिक मूल्यों का आंतरिकरण होता है समाजीकरण के द्वारा, शिक्षा के द्वारा, किसके द्वारा होता है? ठीक है, तो ये जो प्रोसेस है ये होता है समाजीकरण के द्वारा, इसलिए बा नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि वह समाज या फिर जब समाज को उच्चता और निम्नता के क्रम में विभाजित करते हैं तो उसको किस प्रोसेस, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, फिर उसे क्या कहते हैं? उसको कहेंगे हम स्तरीकरण, इस प्रोसेस को हम स्तरीकरण कहेंगे। अगला है कि पुस्तक फंडामेंटल्स ऑफ सोशोलॉजल sociology किसके द्वारा लिखी गई है? ठीक है, तो ये जिस बर्ट के द्वारा लिखी गई, बा नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि किसने कहा कि भारत में सामाजिक स्तरीकरण पवित्रता तथा प्रदूषण पर आधारित है? तो ये जो बात कही गई वो कही गई है लुई डेमो के द्वारा, सा नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि समाज, ठीक है, सामाजिक स्तरीकरण के संघर्ष के सिद्धांत से कौन जुड़ा है? सामाजिक स्तरीकरण के संघर्ष के सिद्धांत से इनमें से कौन कवि है, सॉरी कौन से समाजशास्त्री है, कौन से विद्वान है जो जुड़े हैं? तो उनका नाम है कार्ल मार्क्स जी, ठीक है, ये सामाजिक स्तरीकरण के संघर्ष के जो सिद्धांत है उससे जुड़े हुए हैं, ठीक है, याद रखेंगे कार्ल मार्क्स। ओके, अब आगे जितने भी आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे उसके सामने उसका उत्तर लिखा होगा, जैसे कि जागीर प्रथा के अंतर्गत भारतीय समाज के कितने वर्ग हैं? तो छः हैं। इसी तरह अगला क्वेश्चन है तो उसका उत्तर ये खा नंबर। तो आगे प्रश्न जितने उसका उत्तर आप लोगों को खुद ही पढ़ लेना, क्योंकि उसके सामने उसका उत्तर लिखा है। वीडियो लंबी ना हो इसलिए इसको यहीं पर हम डिसकंटिन्यू करेंगे। बाकी ये जो पूरी की पूरी पीडीएफ आपको टेली व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, जो छात्र में मैसेज करेंगे। बाकी एग्जाम की तैयारी करके जाइएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। गारंटी नहीं लूँगा कि यही सारे क्वेश्चन आएंगे, लेकिन कुछ क्वेश्चन आपको इस वीडियो पर जरूर देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। जय हिंद।